nios के दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट्स हैं। देखो nios ने आप लोग के लिए एक नोटिफिकेशन निकाला है। ये नोटिफिकेशन आपके सामने है। देखो, इस नोटिफिकेशन में nios आपको कह रही है कि ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने दसवीं क्लास या बारहवीं क्लास में ऑप्शन सब्जेक्ट के रूप में कोई वोकेशनल कोर्स का सब्जेक्ट ले रखा है, जैसे कि यहाँ पर लिस्ट भी दिया गया है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। जैसे कि अगर आपने दसवीं क्लास में डाटा एंट्री ऑपरेशंस का सब्जेक्ट ले रखा है, जो कि एक वोकेशनल कोर्स का सब्जेक्ट है, या फिर एंटरप्रेन्योरशिप का ले रखा है तो इसी सब्जेक्ट को आप वोकेशनल कोर्स के थ्रू अप्लाई नहीं कर सकते। आप सबको पता है कि वोकेशनल कोर्स जो होता है, जिसकी आपको एक अलग से सर्टिफिकेट दी जाती है और डिप्लोमा दी जाती है आपकी, क्योंकि ये कोर्स जो होता है हायर लेवल पर आपको इसमें आपको एक स्पेशलाइजेशन दी जाती है। ठीक है? ठीक इसी तरीके से बारहवीं क्लास के लिए भी कहा गया है कि अगर आपने बारहवीं क्लास में डाटा एंट्री ऑपरेशंस का सब्जेक्ट ले रखा है, early childhood care and education का ले रखा है, टूरिज़्म का ले रखा है, फिजिकल एजुकेशन एंड योग का ले रखा है, अगर इनमें से कोई ले रखा है आपने तो इसी सब्जेक्ट से आप वोकेशनल कोर्स के थ्रू इसी सब्जेक्ट को अप्लाई नहीं कर सकते। ठीक है? कहने का मतलब यही है, सपोज करो कि आपने डाटा एंट्री ऑपरेशंस का दसवीं क्लास में या बारहवीं क्लास में सब्जेक्ट ले रखा है ऑप्शनल, ठीक है, और अब आप चाहते हो कि वोकेशनल कोर्स के थ्रू इस डाटा एंट्री ऑपरेशंस का डिप्लोमा किया जाए, तो वो आप नहीं कर पाओगे। अभी पता नहीं ऐसा क्यों कह रही है, क्योंकि नोटिफिकेशन में तो यही लिखा है, तो मैंने आपको बता दिया। ठीक है, तो फ़िलहाल तो यही अपडेट है, और कोई अपडेट मुझे मिलता है तो आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अगर आप नए हो चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में।